वो मंदिर दरअसल BJP ने तोड़ा है। जिस अलवर के राजगढ़ के नगरपालिका बोर्ड ने इस मंदिर को तोड़ा है, वो बोर्ड भाजपा के पास है। राजगढ़ का बोर्ड भाजपा के पास है और उसके ही प्रस्ताव पास होने के बाद वो मंदिर तोड़ा गया। मैं कांग्रेस की तरफ से उनसे सवाल पूछना चाहता हूं कि मंदिर के नाम पर राजनीति करने वाली भाजपा मंदिरों को क्यों तोड़ रही है? भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सांसद किरोड़ी लाल मीणा खुद ये बात कह रहे हैं कि जो है भाजपा का बोर्ड होने के बाद ये मंदिर कैसे तोड़ दिया गया। सतीश पुनिया उनके जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो खुद कह रहे हैं कि ये प्रस्ताव कैसे पास हुआ, इसके लिए एक जांच कमेटी बनाई जाएगी। दरअसल भाजपा झूठ के नाम पे राजनीति करती है। इसी तरह से पिछले दिनों जब सालासर में एक गेट तोड़ा गया था, उसका भी इल्जाम इन्होंने विधानसभा में कांग्रेस पे लगाने की कोशिश की थी, जिस पर विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी जी ने फटकार लगाई थी और ये कहा था कि ये प्रदेश सरकार का काम नहीं है, ये सड़क का चौड़ीकरण जो है वो केंद्र सरकार से हो रहा था, तो उसमें स्टेट का क्या मतलब। तो भारतीय जनता पार्टी इस तरह के मुद्दों पर भावनात्मक रूप से फायदा लेने के लिए झूठ बोलती है। मैं भाजपा से पूछना चाहता हूं कि आपका शासित बोर्ड है, आपकी शासित राजगढ़ की जो पालिका है, उसने कैसे 300 साल पुराने मंदिर को तोड़ने के लिए प्रस्ताव पास किया? भारतीय जनता पार्टी इसका जवाब दे। भाजपा मंदिरों को तोड़ रही है और मंदिरों के नाम पर राजनीति करती है।
सर, मेरा पीसीसी चीफ के ऊपर है कि डिसीजन कब, पिछले बार भी जब बातचीत हुई तो आपने कहा कि बहुत जल्द डिसीजन हो जाएगा, तो मेरा फिर से वही सवाल होगा कि और कितना टाइम सर?
Uttar Pradesh में जिनको नियुक्त किया गया है एआईसीसी की तरफ से भंवर जितेंद्र जी, वो लगातार मीटिंगें कर रहे हैं और इन्हीं सब के लिए कि पुराने चुनाव में कहाँ गलतियां हुई या भविष्य में किसे प्रदेश अध्यक्ष बनाया जा सकता है, इन तमाम चीज़ों पर लेकर के वो फीडबैक ले रहे हैं कार्यकर्ताओं से। कल मैं भी उनसे मिल करके आया हूँ और बाकी नेता भी उनसे मिल रहे हैं और मेरा ख्याल है कि जैसे ही ये प्रदेश भर के कार्यकर्ताओं से मिलने का सिलसिला समाप्त होगा, उसके दो चार दिन के अंदर जो है वो आदरणीय प्रियंका गांधी जी, हमारी अध्यक्ष सोनिया जी, राहुल गांधी जी कोई ना कोई फैसला ले लेंगे और हमें जल्द से जल्द प्रदेश अध्यक्ष मिल जाएगा। पूरा Uttar Pradesh इस बात का इंतजार भी कर रहा है।